अभी बहुत ही अच्छी धूप खिल रही है, ऐसे में आप समर फ्लावरिंग बल्ब्स को बहुत ही अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो सोचा क्यों ना बल्ब्स को ग्रो किया जाए। तो आज मैंने मीशो से मंगाया है ये समर फ्लावरिंग बल्ब। अनबॉक्सिंग करते हैं और जानते हैं कि कौन सा बल्ब आज मैंने मंगाया है। तो बने रहिए वीडियो में मेरे साथ वीडियो के अंत तक। ऐसी ही तमाम तरह की जानकारी आपको यहाँ मिलती रहती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मेघा और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Megha's Blossoming Garden. आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है रजनीगंधा के बल्ब्स। फूलों में अगर ढेर सारे खुशबूदार फूल है तो बल्बों में भी जो फ्लावर्स आते हैं उनमें रजनीगंधा का नाम आता है। इसकी खुशबू से पूरा Garden महकता है, घर महकता है, तो इसे तो लाजमी लगाना चाहिए। ये है रजनीगंधा के बल्ब्स। एक पैक में पांच बल्ब आए हैं। इसकी ओरिजिनल प्राइस जब मैंने लिया था इससे तब ये 145 थी और डिस्काउंटेड प्राइस इसकी सत्तर रुपए थी। तो मुझे ये पड़ा चौदह रुपए का एक बल्ब। साइज इसकी बहुत ही छोटी है। सो let's see कि इस बार इस बल्ब से स्पाइक्स निकलते हैं या नहीं, फ्लावरिंग करता है अभी या नहीं, ये तो आगे पता चलेगा। देखते हैं। ये तीन दिन की ट्रेवलिंग करके अच्छी कंडीशन में मेरे पास पहुंचा है, गुड कंडीशन में आया है।
इसमें से एक बल्ब की ट्रांजिट के वक्त ऊपर की नेक टूट गई है, देखते हैं इसे उगाकर शायद उग जाए। रजनीगंधा जिसे हम गुले शब्बो या निशिगंधा या अनजानी या सुगंधराज या Urdu में गुलछड़ी भी कहते हैं। इंग्लिश में इसे ट्यूबरोज या ट्यूबरोजा भी कहा जाता है। रजनीगंधा को ग्रो करने का सबसे अच्छा समय अभी अप्रैल मार्च में है। हिली एरियाज में इसे अप्रैल या मई के महीने में लगा सकते हैं। ओवरऑल इसे हम फरवरी से जुलाई महीने तक, जुलाई अगस्त तक लगा सकते हैं। बारिश के दिनों में ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं। ये पौधे सिंगल पेटल और डबल पेटल दोनों में आते हैं और वैसे तो सफेद कलर के फूल आते हैं, पर आजकल हाइब्रिड में पिंक और येलो कलर के भी फ्लावर्स में आ रहे हैं इसके बल्ब, तो आप वो वैरायटी भी ट्राई कर सकते हैं। ये पौधा पेरिनियल है और आप इसमें हर साल फूल ले सकते हैं अगर अच्छी केयर की जाए तो। इसके फूल रात में खिलते हैं और लगभग तीन से चार महीने लगते हैं इसमें फ्लावर आने के लिए। यहाँ इसकी पॉटिंग सॉइल देख लेते हैं। ये हमने ले लिया है Garden सॉइल 70%, कंपोस्ट 20% और सैंड 10% ले लेंगे।
आप इसमें कोकोपीट और सैंड दोनों इक्वल मात्रा में ऐड कर सकते हैं। साथ में इसमें डालेंगे रॉक फॉस्फेट एक चम्मच, ट्राइकोडर्मा एक चम्मच, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे लगाने के लिए मिट्टी का पीएच हमेशा रजनीगंधा के लिए खासकर साढ़े छः से सात के बीच में होना चाहिए और मिट्टी वेल ड्रेन्ड और हाईली न्यूट्रिशियस होनी चाहिए। ये पौधा 20 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच में अच्छे से ग्रो होता है। तो अभी इसका बहुत ही अच्छा समय चल रहा है उगाने के लिए। आप 8 इंच का गमला ले सकते हैं। यहाँ मैंने एक गमला ले लिया है, काफी सारे होल्स बना लिए हैं। होल्स को क्लोज कर लेंगे, कोकोनट के रेशे मिलाएंगे और मूंगफली के छीलके ऐड करेंगे ताकि ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अच्छा बना रहे। यहाँ मैंने सूखे पत्ते भी ऐड कर दिए हैं ताकि नीचे पत्तियों की खाद बनती रहे। और अब पॉटिंग सॉइल से इसको भर देंगे। गमले को थ्री फोर्थ सॉइल से भर दिया है। अब इन बल्ब्स को गमले में अच्छे से लगा देंगे। यहाँ बल्ब्स छोटे-छोटे हैं फिलहाल, तो इन्हें मैं एक ही गमले में लगा रही हूँ। यहाँ मैंने इस तरह से इन पांच बल्बों को लगा दिया है और इसको मिट्टी से कवर कर लेंगे। बस हल्की सी नेक इसकी ऊपर रखेंगे और अच्छे से कवर कर लेंगे। इसमें मैंने वो बल्ब लगा दिया है जिसकी नेक टूट गई थी ट्रांजिट में। देखते हैं ये ग्रो करता है या नहीं। मुझे लगता है ग्रो हो जाएगा। थोड़ी सी इसकी केयर के बारे में जान लेते हैं। इसे फुल धूप चाहिए छह से आठ घंटे की, तभी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। और ग्रोथ इसकी बहुत धीरे-धीरे होती है। जनरली पहले सीजन में बल्ब्स लगाने पर हमें फ्लावर्स नहीं मिलते हैं, इसके नेक्स्ट सीजन में इसके फ्लावर्स आते हैं। अगर पहले सीजन में आ जाए तो बल्ब्स उसके लिए बहुत ही अच्छे मोटे बल्ब्स होने चाहिए, क्योंकि मोटे बल्ब से ही फ्लावर्स आते हैं। ये पौधा 15 डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर जाने पर ही अपनी डोरमेंसी खत्म करता है। पानी के इसके खास ध्यान रखना है, मिट्टी बहुत ही वेल ड्रेन्ड रखनी है ताकि अगर थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा पानी हो तो वो होल से निकल जाए। पानी मिट्टी सूखने के बाद ही देना है। इसके अलावा फर्टिलाइजर में आप इसमें एनपीके 19 19 19 या 20 20 20 दे सकते हैं। साथ में एप्सम सॉल्ट का एक चम्मच डाल सकते हैं। सीवीड एक्सट्रैक्ट को एक लीटर पानी में एक चम्मच मिलाकर महीने में एक बार स्प्रे कर सकते हैं। विंटर सीजन में ये बल्ब्स डॉर्मेंसी में चले जाते हैं। उसके बाद इसके पत्ते सूखने लगते हैं, तब आप इसके पत्तों को काटकर बल्ब्स को बाहर निकाल लें और फंगीसाइड में दबाकर कुछ देर रखकर सुखा लें और खुली हवा में इसे स्टोर करें रूम टेम्परेचर पर। इसके पत्तों पर मिली बग्स का अटैक हो सकता है, तो हर पंद्रह दिन में आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। इन पौधों को पेस्ट फ्री रख सकते हैं।
और इसमें अच्छे से पानी दे देंगे। अगर आपको रजनीगंधा के बल्ब परचेस करना है तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं या लोकल नर्सरी से भी आपको ये मिल जाएंगे आसानी से, या आप तैयार पौधा भी नर्सरी से ला सकते हैं। थोड़ी सी केयर से आप इनमें बहुत ही खूबसूरत खुशबूदार फूल पा सकते हैं और अपने Garden को खुशबू से भर सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।